Hello friends, welcome to my channel. And friends, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि मुंह में यदि पानी आता है तो उसका आप क्या कैसे इलाज कर सकते हैं घर पर। और फ्रेंड्स, हम इलायची के बारे में बताने जा रहे हैं। इलायची होती है बड़ी इलायची, जिसे डोडा इलायची कहते हैं, उसका हम एक प्रयोग बताने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, ये जो समस्या है मुंह में पानी, यानी कि जब भी बोलते हैं तो मुंह से थूक आना या पानी आना, ये बहुत ही अच्छी बात नहीं होती। यानी कि एक ऐसी समस्या है जिसे आपको काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है। और बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि जब भी वो बात कर रहे होते हैं तो उनके मुंह से थूक आता है या मुंह से पानी आता है, तो इसे मुंह से पानी आना कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये समस्या से अगर आपको निजात पाना है तो आपको इलायची का मैं जो प्रयोग बता रही हूँ इसे आप कीजिए, इससे आपको ज़रूर ज़रूर राहत मिलेगी। फ्रेंड्स, एक डोडा इलायची यानी कि जो बड़ी इलायची होती है उसको आपको लेना है, उसको आप थोड़ा सा सेंक लीजिए। अगर आप गर्म राख में सेक सकते हैं तो उसमें सेक लीजिए, या फिर आंच में रखकर उसको थोड़ा सा आपको सेकना है। और इसके जो दाने हैं उसको आपको मुंह में रखकर चबाना है, या थोड़ा-थोड़ा आप हमेशा मुंह में इसको रखे रहिए। इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। जब भी आप बात करेंगे तो आपके मुंह से जो थूक आता था वो आना बंद हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर कुछ समय तक आप इसका प्रयोग करते हैं तो आपको ज़रूर इसमें लाभ मिलेगा। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो वो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी और ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।